सर्दियों से जुड़ी हुई खबर ब्रिटन से सर्दियों में ब्रिटन में अपराद बर सकते हैं हालाद से निपटने की तयारी कर रही है पुलिस सेंध मारी, ब्लैक मेल जैसी घटनाओ से निपटने की तयारी कर रही है तुकि महंगाई बर सकती है वहाँ पर बरती महंगाई को देखते हुए वारदाते हो सकती हैं ब्रिटेन में भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है ब्रिटेन की एकॉनमी नंबर 6 पे आ गई ब्रिटेन में महंगाई बहुत चरम पर है सर्दियों में वहाँ पर उनको भी गैस की लिए प्रॉब्लम हो सकती है और ये सारी चीजें वहाँ पर लॉन ओर्डर की एक बड़ी सिचुएशन क्रियेट कर सकती है नेशनल स्ट्राटजी के लीक दस्तावेजों के हवाले से संडे टाइम्स की ये चौकाने वाली रिपोर्ट है UK यानि United Kingdom पुलिस को सता रहा है ब्रिटन में सर्दियों में अपराद बढ़ने का डर पुलिस को लूट, चोरी, ब्लाकमेलिंग और ऑनलाइन धोखा धड़ी बढ़ने का डर है बच्चों के ड्रग्स के दलदल में जाने और महिलाओं के यौन शोशन का खत्रा बढ़ेगा ये डर है वहां की पुलिस को और क्या डर है, लंबे वक्त तक आर्थिक दबाओ की वज़ा से समाज में भ्रष्टा चार और अश्चांती फैल सकती है एक और बड़ी खबर, ब्रेटन में पब और रेस्टों जैसे कारोबार पर ताला बंदी की सुनामी अब ये देखिए कैसे वहां पर हालाद खराब हो रहे हैं अगले महिने 80% तक बढ़ सकते हैं घरों के बिजली बिल एक साल में बिजली बिल साड़े 300% और गैस का बिल 400% बढ़ा है यानि अगर आप एक साल पहले गैस का वहां पर दाम 100 रुपे दे रहे थे तो अब एक साल में करीब 400 रुपे दे रहे हैं बताइए कारोबारियों ने सरकार से जल्द हस्ताक शेप करने की अपील की है और वो कह रहे हैं कि हमें राहत दी जाए महेंगाई से ब्रिटन की एनरजी खत्म होती हुई दीख रही है छोटे रेडियो स्टेशन, कैफे, दुकाने इन सब पर बहुत बुरा सर पड़ा है और कुछ कारोबार तो पहले ही बंद हो चुके हैं फूड बैंक, रेस्ट हाउस समें दूसरे कई कारोबार पर 80% महेंगाई का ताला लटकने वाला है 2021 के बाद छोटे वेवसायों के बिजली बिल 300% और गैस का बिल 400% बढ़ा है जो बिजली कनेक्शन 24 लाख से रिन्यू हो रहा था अब एक करोड रुपए हो गया है 400% से भी ज्यादा का इजाफ इजाफा और यही बहुत बड़ा यहाँ पर बिटेन के लिए एक चिंता का सबब है